शक्ति के द्वारा यह सब पूर्ण हो रहा है मेरे पास जो रिपोर्ट्स आ रही हैं सब लोग इसमें सयोग कर रहे हैं इका दुका लोग यदि इसका उलंगन भी करते हैं तो मारी पुलिस उनको ठीक से समझाती भी है और यदि छोटा बड़ा कोई अक्षन भी करना होता तो लोग के सुरक्षा यह हमारे लिए पहला विशय है हो सकता इन दिनों में हमको चोटी मुटी खठाईयां भी आ रही हो घर के अंदर जो सामान हैं वो समाप्त होने को हो हमारी जो आवशक्ता हैं उसके अनुसार हमको अपलब नहों रहा हो लेकिन जितना है उसके साब से हमक आपको इन चीज़ों के लिए घर में पहुचाने के लिए तत्पर है हमने इसकी पूरी स्प्लाई चेन इसके अपर पुरा ध्यान फोकस किया हुआ है हर चीज़ आपको घर में मिलेगी चाहे वो राशन है क्रियाना है दूद पावडर है था तरल दूद है सब्जियां है इन सब चीज़ों के लिए हमने अपनी और सेवस्ता की है अड्मिस्रेशन चुप्स दुरुस्त लगा हुआ है कभी कोई कठाई भी आती है तो यह मान कर कि हम खाएंगे पिएंगे तो जीवन जीने के लिए खाना पिना है खाने पिने के लिए नहीं जीना है हमने जीवन ज अशाशन के साथ साथ सेयोग करने के लिए हमने अपील की थी कि वलंटियस भी अपने आपको रिश्टर करें और मुझे खुश्य है इस बात की कि पिछले चार दिनों से जब से रिश्टरेशन खुला है लगब 32,000-33,000 लोगों ने अपने आपको वलंटियर के रूप में जिसमें 546 तो डॉक्टर्स हैं 255 नर्सिज हैं 1108 पैरामेडिकल्स हैं होम डिलिवरी के लिए जो सायक जिनों ने अपने आपको तयार किया है और रजिस्टर किया है से 4700 है शोशल डिस्टेंसिंग कम्मिनिकेशन ये भी एक बड़ा काम है लोगों को इंस्पायर करना परस को दी है डिस्टिक मैनेजमेंट को स्पोर्ट करने के लिए 6200 लोग ने अपने आपको उफर किया है हमारे जिला प्रशाशन सब जगा इन वालंटियर्स को जहां जहां जहतनी आफशकता है वो उनका उपयोग करेंगे उनको सबको इन देश दे दिये गये हैं करोना के खिल दिस्टेंसिंग के रूप में मंतर के रूप में बदलते हुए हम इसके अंदर आगे बढ़ेंगे ताकि इसको मुकाबला कर सके कुछ बातें इसके लिए मैं आपको धंधर आ रहा हूं कि सबसे पहला विशह किसानों के समद्द में मैं कहना चाहूंगा किसान इस समय उनको साधनी आपन है वह इसी में से ही बनके निकलने वाला है तो उनको किसी प्रकार की चिंता नहीं करने की आउशकता हम फसल का एक एक दाना ये खरीदने के लिए हम यानि एक प्रकार से योजिना सारी मारी बन गई है कि हम थोड़ा इसमें डिले हो सकता है थोड़ा इसमें देरी हो सकती है चोंकि जैसे हमको पता है कि 14 अपरेल तक यह करना संभव नहीं है इसलिए हमने इसकी तित्यों के अंदर परिवर्तन करके कि जो प्रक्यूर्मेंट है सरसों की प्रक्यूर्मेंट 15 अपरेल से शुरू कर दी जाएगी और इसे प्रकार गेहों की जो प्रक्यूर्मेंट है वो भी 20 अपरेल से शुरू कर दी जाएगी अगर सब प्रसतिया सामाने रहती है तो हम इन तित्यों पर अपना प्रक्यूर्मे हैं जितनी संभव है जितनी हमारी ख्रमता है उसको अपने घरों में स्टॉक करें और जहां लगता है कि हमें हमारी स्थिति में हमारी ख्रमता में कोई कठनाई है तो इसके लिए marketing board के जो लोगों को हमने instruction दे दी है कि वो कोई भी विवस्था करने में हमारा सयोग करें हमारी साहता करें और इसके लिए जितनी देरी होगी हम निश्य दूरूप से इसका incentive ये भी घोशना करने वाले हैं गेंदर सरकार को हमने लिखा है कि वो इसके लिए किसानों के लिए एक incentive की योजना ये बनाएं और मुझे लगता है कोई ना कोई योजना बहुत जल्दी बनेगी परदेश की ओर से भी हम उस योजना के साथ जोड़ करके कोई योजना बनाएंगे ताकि आपको उसके लिए कोई कठाई न सहने पड़े बैंकों में जहां तक पैसा जमा करनाने की बात है हमने केंदर सरकार को ये भी एक निविदन किया है कि 15 अप्रेल की बजाए इसका समय थोड़ा और बढ़ाया जाए ताकि किसानों को अपनी फसल बेजकर आने वाला जो पैसा है वो बैंकों में जमा करा सकें और उस समय तक का जो ब्याज की जो माफी है केंदर सरकार की और प्रदेश सरकार की दोनों की बढ़ए हूँ समय के साब से ही उसकी प्यवस्ता की जाएगी बहुत से जो सरकारी करमचारी है वो एक परकार से इस स्थिति को जूज रहे हैं एक युद्ध की तना जूज रहे हैं और उस युद्ध में उनका उदेश हमको सबको सुरक्षित करना है उस युद्ध के अंदर जैसे सेना अपने मोर्चे पर काम करती है उसी प्रकास से वो सब भी लोग लगे हुए हैं अपनी चिंता न करते हुए हमारी सब की वो चिंता कर रहे हैं एक बहुत बड़ा दायुत वो निभा रहे हैं एक सेवा का काम कर रहे हैं हम उनके प्रति कृत्यग्य हैं कि अपने आपको भी वो रिस्क में डाल करके वो हम सब की सेवा कर रहे हैं इनकी चिंता सुरक्षा करना भी हमारी अपनी जिम्मवारी बनती है उनके परिवारों के चिंता भी हम लोग करें और जहां-जहां जो रहते हैं उनको किसी परकार की कठनाई ना ने दे उनके पड़िवारों को एक घुषणा मैं ने पीछी की थि कि इनको जो लोग इस परकार के काम में लगे हैं बप्शियों में घुत्यो जहां भी आफसे कर्मी हैं करमचारी हैं उनकी एक्स ग्रेशिया दस लाख रुपे की गोशना में ने की थी उसके लिए विचार किया है कि इसको थोड़ा और बढ़ाया जाए और ताके जो बिलकुल कोविड आइसोलेशन वार्ड में या फिर कोविड टेस्टिंग लैब्स में जो टेस्टिंग लै है और बाकी सबी करमचारी चाहे वो पक्की नौकरी पर कारेत हैं या अनुबंद पर कारेत हैं एक्स ग्रेशिया की राशी कोई दुर घटना के कारण से यानि कोई ऐसा बगवान न करे कोई गठना या आती है तो ऐसे सब लोगों के लिए 20 लाख रुपया कर दिया गया है ताके जो लोग इस वार्ड्स के अंदर पॉजिटिव पाय जाने वाले जो लोग हैं वहां वार्ड्स में जो उनकी इलाज चल रहा है या फिर जो कोई टेस्टिंग लैब में पॉजिटिव पाय जाने के उपर ऐसी स्थिती में ऐसे करमचारियों को डॉक्टर्स को नर्सि लेब और भी शुरू कर दी जाएंगी प्रभू ना करें अवशक्ता हुई तो इन वार्ड को इन टेस्टिंग लेब को और बढ़ाने के आवशक्ता होगी वह भी बढ़ाई जाएगी प्रयाप्त मात्रा में जो वार्ड के अंदर बेड्स हैं आइसोलेशन बेड्स लगभग धनकराय जा रहा है इसी प्रकार आखिर आर्थिक मोर्चे पर भी बहुत से बहुत सी समस्यां यह हमको जहलनी पड़ेंगी गरीब परिवार जो प्रतिदिन कमाता है देहडीदार वाले व्यक्ति है मजदूर है छोटा दुकांदार है इन सब लोगों की सहायता के लिए भी हम लोग योजना बना रहे हैं इसके लिए हम लोगों ने मुख्यमंत्री परिवार समृध्धी योजना यह योजना पहले से चला रखी है इस योजना में अभी तक 12,56,000 इन परिवारों का रेजिस्ट्रेशन हो चुका है और 4,000 प्या एक मुष्ट राशी इनको भेजनी शुरू की है 2,56,000 परिवारों को यह राशी भेजी जा चुकी है लगबग 84,46,000 रुपे अभी तक इसके अतरिक्त जो कंस्रक्शन वर्कर्स बोर्ड है वहां भी 3,85,000 लोग इनको भी राशी 1,000 प्रती सप्ता यह भेज दी जाएगी और हर सप्ता यह राशी भीजी जाएगी इसकी अतरिक्त भी बीपियल के परिवार हैं यह जो इन सुचियों में नहीं आते हैं उनका रेश्टेशन करने की अलग प्रावदान कर रहे हैं ताकि यह थार प्रती सप्ता उन सब को भी दिया जा सके बहुत लोगों की साहता करनी की आवशकता रहेगी तो सरकार की और से एक रिलीव फंड हर्याना कोरोना रिलीव फंड इसकी स्थापना की गई है और इसमें भी बहुत लोग बहुत जेनरसली इसके अंदर इसके अंदर अपना योगदान कर रहे हैं अभी तक लगभग 2000 से ज्यादा लोगों ने इसमें अपनी राशी का योगदान किया है पांच करोड 84 लाख रुपे की राशी इस समय तक इसमें आ चुकी है इसका बैंक अकाउंट स्टेट बैंक ओफ इंडिया पंच्छकुला में खुला गया है IFSC कोड है SBIN0001509 और जो खाता नंबर है 39234755902 बहुत से प्रचार माध्यमों से इस खाता नंबर की जानकरी आपको दी जाएगी इनके जो लिंक है वो भी आपको उपलब्द करा दिये जाएंगे ताकि उस बैंक के सीधे लिंक पर जाकर के भी हम RTGS से उस पैसे को भेज सकते हैं QR कोड और UPI अर्थात Unified Payment Interface ये दो तरीके और भी हैं जिन माध्यमों से कोरोना लेव फंड में डोनेशन ये दी जा सकती है जो एक विश है कि हम लोगों ने जो लोग वोलिंटियरी सनाते से काम करने के लिए फिल्ड में जाएंगे उन से उनकी पैचान ये पूछी जा सकती है पुलिष के दौरा हर वेक्ति से जो बाहर घुमेगा बाहर जाएगा या आउट साइड पर घर से बाहर रहेगा पैचान पूछना उनका दाइत्व है उसके लिए सबी ऐसे वालिंटियर्स को या सरकारी अधिकारियों को पास दिये जाएंगे आज ही साइकाल ईपास सिस्टम की जानकारी सभी डिप्टी कमिशनस को दे दी जाएगी ताकि ईपास के माध्यम से हम उसमें रेजिटर करके चाहे मार्केट के क्रियाना के लोग जो स्प्लाई चेन वाले हैं वो अपने वालंटियर्स को रेजिटर करें अत्वा जो करेंगे करेंगे सप्लाई चेन के लिए जो लोग आग्रोसरी मिलक इसक अदि इन सामान की स्प्लाई करना के लिए जो अपने आपको आफर करेंगे उन सब के लिए हमने एक व्वस्था की है कि ऐसे सब किर्याना के लोगों को इनको हम लोग रिश्टर करने के लिए एक वेब साइट इसका लॉंच कर रहे हैं और अभी उस वेब साइट का लॉंच यह मैं करने जा रहा हूं इस वेब साइट का जो नाम है कोविड एसस हरियाना डॉट आइन सी ओ विए डी कोविड एसस हरियाना एच यार वाई ए अन डॉट आइन यह इसका आई-पि-अल एडरेस रहेगा इसको खोल करके हम अपना रेश्टर करने के जबात आएगी उसमें जयानकरे दो registration के उसमें आइकन होंगे एक में किर्याना और मिल कमिस शॉप registration है दूसरे में volunteer registration है तो चाहे volunteer registration करें चाहे किर्याना और यह जो दुकानदार जिनोंने supply करना वो उसमें register करेंगे ताकि उनकी जानकरी वो सब ग्रहकों को अधवाजिन लोगों को समान चाहिए उनके पास उपलब्द होगी उनके इलाके के साब से मौले के साब से उनकी सुचियां उपलब्द हो जाएंगी जहां भी वो फोन करेंगे वहां से उनको सामान volunteer के द्वारा उनके घर पर यह भीजा जाएगा तो यह भी एक व्यवस्ता management के हमने की है पावर डिपार्टमेंट उनकी और से भी एक योजना बनाई गई है जो के cash counters पर भीड लगने की एक संभावना यह हमेशा बनी रहती है तो उन्हों ने आज से अपने सब cash counter यह बंद किये हैं और साथ ही एक सूचना दी गई है कि सभी cashless तरीके से digital तरीके से और अपने अपने बिलों का भुकतान करें यह सब consumer net bank के माध्यम से debit card credit card ptm bill desk bbps neft और rtgs इस माध्यम से बिलों का भुकतान कर सकते हैं 14 अप्रेल के बाद जो cash counter खुलने की बात आएगी वो समाने सहतियां होने के बाद ही खुल पाएंगे इस बीच में 14 अप्रेल से पहले जो लोग नेट वे इस फरकार की internet के माध्यम से net banking माध्यम से या digital माध्यम से अपनी payment करेंगे उन्होंने एक सुधा और दी है कि दो प्रतिशत बिल के ओपर कटोती करके अगले बिल में और उनको credit कर दिया जाएगा ये छूट दे दी जाएगी उसमें बीस रुपए से लेकर के अधिक्तम राशी सो रुपए तक का सौ रुपए हमें लेगा और इससे उपर के सब बिलों के उपर सौ रुपए के कटोती ये अगले बिलों के अंदर कट करके आएगी इसलिए निवेदन है कि हम लोग अपने घर बैठे हुए और ऑनलाइन पेमेंट डिजिटल पेमेंट इसको करने का अभ्यास बनाएं ताक दो तरफा होना चाहिए इसलिए आपकी और से भी किसी प्रकार की कोई कठनाई आती है समस्या है कोई शंका है कोई सुझाव है इन सब बातों के लिए हमने दो हेल्प लाइन नंबर्स फ्री हेल्प लाइन नंबर्स ये जारी किये हैं उनके नंबर है बहुत छोटे नंबर है चार अंकों की नंबर हैं दोनों एक है 1075 इक शुन्य शुन्य साथ पांच और दूसरा है 1100 11000 तो दोनों इंक चार अंकों के नंबर हैं सरल हैं याद करने में इसलिए हम लोग इसके उपर कभी भी फोन करके 24 घंटे दिन राती खुले रहेंगे आपको डिस्टिक की कोई समस्या वहां की है उसकी भी जानकरी इसके माद्यम से आपकी डिस्टिक एडमिशन को मिल जाएगी वह आपके सयोग के लिए हमेशा आएंगे और प्रदेश तर पर भी कोई सुचन करेंगे मैं अब आप से अंतमिन एदन यहीं करता हूं कि यह एक ऐसी लड़ाई है एक ऐसा युद्ध है जिसको हम सम मिल करके यदि लड़ते हैं और जो इसका मूल मंत्र है वह सोशल डिस्टेंसिंग लॉकडाउन से सोशल डिस्टेंसिंग मैं इसको कहता हूं लडी टू परमान होगा कि हम करोना को हरा कर छोड़ेंगे करोना हरियाना से हारेगा भारत से भागेगा करोना हरियाना से हारेगा भारत से भागेगा यह हमारा संकल्प है और इसके अधार के उपर हम सब मिल करके अनुशाशन से सहियं से एड्मिसरेशन के लोगों का सयोग करे वालें के पास पॉरम होगा पास होगा यह झाट काध होगा कभी भी कोई आपको लगता है कि किसी को पैचान में दिक्कता रही है उसका of के पर उसकी जानकारी अगर सम लगता हो इस भिस के हैं इतना ही निवदिन करते हुए मैं आपको फिर पुरा विश्वास दिलाता हूं कि हर चीज की उपलबता आपको घर बैठे होगी यह 21 दिन का समय हमारे लिए ऐसा है कि अपने जीवन का एक बहुत महत्पूर्ण यह अवसर आया है समय आया है इसको अपने जीवन का हिस्सा मान करके हम संगर्श कर रहे हैं यह सियादगार को नाते सी में रखेंगे अपनी सुरक्षा के नाते याद रखेंगे और जीवन का यह मानना हो कि यह किस दिन हमारे जीवन के कम हो गए तब भी कोई दिक्कत नहीं है लेकिन हमने चोके टार्गेट है हमको अपनी सुरक्षा अपने परिवार के सुरक्षा अपने समाज के सुरक्षा मानवता के सुरक्षा यह चाहिए क्योंकि आज पूरा विश्व इससे जंग कर रहा है यह आपसी कोई मतभेद का विशह नहीं है आप सब मिल करके सब मतभेदों से उपर उठकर के मिल करके इस काम को करें यही मेरा आपसे निवेदन है बहुत-बहुत धन्यवाद